देश के वरिष्ठ राजनेताओं में से एक और ncp के राष्ट्रीय अध्यक्ष शरद पवार ने राष्ट्रीय अध्यक्ष पद से रिटायर होने का फैसला लिया है। मुंबई के एक कार्यक्रम में शरद पवार ने ये ऐलान किया। पवार ने अभी पद छोड़ने की वजह नहीं बताई है। राकंपा maharashtra के महाविकास अघाड़ी गठबंधन में सहयोगी है। बता दें कि अपनी पुस्तक के प्रकाशन के समय उन्होंने कहा, मैंने आज राष्ट्रवादी कांग्रेस से राष्ट्रीय अध्यक्ष पद से रिटायरमेंट लेने का फैसला लिया है। शरद पवार ने कहा कि कई साल तक मुझे राजनीति में पार्टी को लीड करने का मौका मिला है। इस उम्र में आकर ये पद नहीं रखना चाहता। मुझे लगता है कि और किसी को आगे आना चाहिए। पार्टी के नेताओं को ये फैसला करना होगा कि अब पार्टी का अध्यक्ष कौन होगा। वहीं ncp नेता शरद पवार के समर्थक लगातार उनसे इस फैसले को वापस लेने की अपील कर रहे हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। देश और दुनिया से जुड़ी खबरों के लिए लोकमत हिंदी को सब्सक्राइब करें।